हेलो इन्वेस्टर्स, जस्ट अभी अभी कुछ देर पहले फाइनली Vedanta की तरफ से ऑफिशियली Dividend अनाउंसमेंट आ चुका है। एंड इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को Vedanta Hindustan Zinc लिमिटेड के साथ में टोटल में सात ऐसे स्टॉक्स बताने जा रहा हूं जिन्होंने यहां पे stock bonus, stock split and dividend announce कर दिया है। मैं हूं आरुष, आप लोग देख रहे हैं FinoMedia By Aarush। आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आइए बात करते हैं यहाँ पे हमारे पहले शेयर की। तो कंपनी का नाम है सीएट लिमिटेड। कंपनी का जो एनएसई कोड है वो है C E A T L T D। कल के ट्रेडिंग सेशन यानी कि फ्राइडे के दिन इस कंपनी के शेयर पे लगभग हमें तीन परसेंट की करेक्शन देखने को मिली, जो कि अपने आप में एक ही दिन के हिसाब से एक अच्छा खासा करेक्शन है। और कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था two thousand five hundred and forty five rupees का था। कंपनी के अगर ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो इस कंपनी ने यहाँ पे Dividend अनाउंस कर दिया है थर्टी रुपीस का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर के ऊपर में तीस रुपए का Dividend दिया जाएगा। और इसको देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है फिलहाल अभी अपकमिंग में है। जैसे ही अनाउंसमेंट आ जाएगा मैं आप लोगों को इंटीमेट कर दूंगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है आशीर्वाद कैपिटल लिमिटेड। कंपनी का जो बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का कोड है वो है five one two two four seven. कल के ट्रेडिंग सेशन में इस कंपनी के शेयर पे अप्रॉक्सीमेटली हमें दो परसेंट की तेजी देखने को मिली और कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था five point five seven rupees का था। जी हाँ, एक पेनी स्टॉक है, पेनी स्टॉक की कैटेगरी में आप इसे ऐड कर सकते हैं। कंपनी के अगर ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो आशीर्वाद कैपिटल ने जो है यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज कर दी है टेंथ ऑफ मई को। एंड इस बोर्ड मीटिंग का जो पर्पस है वो stock bonus को लेकर के रहने वाला है। अब अगर कंपनी दस मई के दिन वन इस टू वन या फिर टू इस टू वन के रेशियो से stock bonus अनाउंस करती है तो डेफिनेटली इस कंपनी के शेयर में आप लोगों को एक काफी बढ़िया रैली देखने को मिल सकती है। एंड क्योंकि ये एक पेनी स्टॉक है तो यहाँ पे आपको अपर सर्किट्स भी लगते हुए देखने को मिल सकते हैं। तो जरूर से अगर आप लोग चाहें आशीर्वाद कैपिटल के शेयर को आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर सकते हैं और खासकर दस मई के दिन इस कंपनी के शेयर के ऊपर में नजर बना के रखिएगा। और साथ ही साथ में कंपनी के क्वार्टर फोर रिजल्ट्स भी आएंगे तो उस चीज का भी ध्यान रखिएगा कि जो क्वार्टर फोर रिजल्ट्स हैं वो क्वार्टर थ्री कंपैरिजन में काफी अच्छे हमें आते हुए देखने को मिले। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है अल्ट्राटेक सीमेंट लिमिटेड। कंपनी का जो एनएसई कोड है वो है U L T R A C E M C O। कल के ट्रेडिंग सेशन में इस कंपनी के शेयर पे हमें डेढ़ परसेंट से ज्यादा की गिरावट देखने को मिली और कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था nine thousand eight hundred and eleven rupees का था। कंपनी के अगर ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो अल्ट्राटेक सीमेंट ने जो है यहाँ पे Dividend अनाउंस कर दिया है सेवेंटी रुपीस का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर के ऊपर में सत्तर रुपए का Dividend दिया जाएगा। एंड ये भी एकदम लेटेस्ट अनाउंसमेंट है, इसी चलते इसको भी देने की ex date record date upcoming में है। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जैसी एक्स डेट्स और रिकॉर्ड डेट्स आ जाएंगी मैं आप लोगों को सबसे पहले इंटीमेट कर दूंगा।
अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है Dhampur bio organics limited. Company का जो एनएससी कोड है वो है डी बी ओ एल। कल के ट्रेडिंग सेशन में इस कंपनी के शेयर पे हमें डेढ़ परसेंट से ज्यादा की गिरावट देखने को मिली और कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था one hundred and thirty three rupees का था। कंपनी के अगर ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो इस कंपनी ने यहाँ पे Dividend अनाउंस कर दिया है टू पॉइंट फाइव जीरो रुपीस का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर के ऊपर में दो रुपए पचास पैसे यानी कि ढाई रुपए का Dividend दिया जाएगा। Dividend वैल्यू को अगर आप कंपनी के करंट शेयर प्राइस से कंपेयर करेंगे आपको खुद ब खुद पता लग जाएगा Dividend अपने आप में ही काफी ज्यादा शानदार है। और इसको देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो ट्वेंटी एट्थ ऑफ जून की रहने वाली है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है ब्लू स्टार लिमिटेड। कंपनी का जो एनएससी कोड है वो है B L U E S T A R C O. कल के ट्रेडिंग सेशन में इस कंपनी के शेयर पे हमें एक परसेंट से ज्यादा की गिरावट देखने को मिली और कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था one thousand four hundred and fifty one rupees का था। कंपनी के अगर ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो इस कंपनी ने यहाँ पे Dividend अनाउंस कर दिया है सेवन रुपीस का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर के ऊपर में सात रुपए का Dividend दिया जाएगा। एंड इसको देने की भी एक्स डेट रिकॉर्ड डेट फिलहाल अभी अपकमिंग में है। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा because जैसी एक्स डेट्स और रिकॉर्ड डेट्स आ जाएंगी मैं आप लोगों को सबसे पहले इंटीमेट कर दूंगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है कैनरा बैंक लिमिटेड। कंपनी का जो एनएससी कोड है वो है सी ए एन बी के। कल के ट्रेडिंग सेशन में कंपनी के शेयर पे पॉइंट थ्री पॉइंट फोर परसेंट का एक छोटा करेक्शन हमें देखने को मिला और कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था सिक्स हंड्रेड एंड ट्वेंटी सिक्स rupees का था। कंपनी के अगर ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो कैनरा बैंक ने यहाँ पे stock split अनाउंस कर दिया है वन इस टू फाइव के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो वो टोटल में पांच शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। चाहे फिर बेशक आपके पास में इस कंपनी के जितने मर्जी शेयर्स हो, आप लोगों का हर एक शेयर यहाँ पे पांच पांच शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। एंड इस stock split को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो फिफ्टींथ ऑफ मे यानी कि पंद्रह मई की रहने वाली है। तो अगर आपको इस कंपनी के शेयर को परचेज करना हुआ ताकि यहाँ पे आपको इसके स्प्लिट का बेनिफिट मिल पाए तो आपको कैनरा बैंक के शेयर को उसकी एक्स डेट यानी कि पंद्रह मई से पहले पहले परचेज कर लेना होगा। अब आ जाते हैं, बात कर लेते हैं यहाँ पे हमारे अगले एंड लास्ट स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है Hindustan Zinc लिमिटेड। कंपनी का जो एनएससी कोड है वो है H I N D Z I N C. सभी को पता है Hindustan Zinc जो है Vedanta लिमिटेड की एक सब्सिडरी कंपनी है। एंड लास्ट ट्रेडिंग सेशन यानी कि कल के दिन फ्राइडे के दिन Hindustan Zinc के शेयर पे हमें लगभग दस परसेंट की तेजी देखने को मिली और कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था फोर हंड्रेड एंड सेवेंटी थ्री rupees का था। अब एक ही ट्रेडिंग सेशन में इतना बड़ा मोमेंटम आया कंपनी के अंदर, तो इसका मेन रीजन है कंपनी फाइनली Dividend अनाउंस करने जा रही है। बेसिकली Hindustan Zinc ने जो है यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज कर दी है सेवेंथ ऑफ मे को, एंड इस बोर्ड मीटिंग का जो पर्पस है वो Dividend को लेकर के रहने वाला है।
ऑलरेडी Hindustan Zinc ने जो है Dividend को देने की ex date record date advance में ही अनाउंस कर दी है, जो कि फिफ्टींथ ऑफ मई की रहेगी। तो 7 मई के दिन कंपनी जो भी Dividend अनाउंस करती है, अगर उसका बेनिफिट आप लोगों को चाहिए हुआ तो आपको Hindustan Zinc के शेयर को उसकी एक्स डेट यानी कि 15 मई से पहले पहले परचेस कर लेना होगा। और अगर कंपनी की Dividend हिस्ट्री की बात करें तो सो फार फाइनेंशियल ईयर 2024 के अंदर में कंपनी ने यहाँ पे, अ, 7 रुपए का Dividend डिक्लेयर किया था जुलाई के महीने में, जुलाई 2023 में, और 6 रुपए का Dividend दिया था दिसंबर 2023 में। तो फाइनेंशियल ईयर 2024 में टोटली कंपनी ने 5493 करोड़ रुपीस का Dividend अपने इन्वेस्टर को डिस्ट्रीब्यूट किया था। वहीं अगर आप फाइनेंशियल ईयर 2023 की बात करें तो टोटल में 31,901 करोड़ रुपीस का Dividend जो है कंपनी ने यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट किया था। अब कंपनी के रिजर्व्स भी काफी तेजी से कम होते जा रहे हैं, इसी चलते कंपनी हर साल जो है Dividend डिस्ट्रीब्यूशन भी कम करती जा रही है। अभी इस बार जो सेवेंथ मई को Dividend आने वाला है, अगर तो एक कंपनी की Dividend हिस्ट्री के अकॉर्डिंगली काफी अच्छा आता है तब तो आपको Hindustan Zinc के शेयर में एक मैसिव, एक खतरनाक तेजी देखने को मिल जाएगी। और अगर एवरेज भी आता है तब भी आप जो है एक अच्छा खासा मोमेंटम शेयर के अंदर में एक्सपेक्ट कर सकते हैं। बट अगर कंपनी ने Dividend कम अनाउंस किया तो ऑलरेडी आप देखेंगे Dividend आने से पहले ही एक अच्छा मोमेंटम कंपनी के शेयर में आ चुका है, तो हो सकता है Dividend अनाउंसमेंट के बाद वापस से कंपनी का शेयर जो है करेक्शन करता हुआ देखने को मिल जाए। इस चीज का जरूर से ध्यान रखिएगा, Dividend के फोमो में आकर के शेयर्स को बल्क में बाय मत कर लीजिएगा। हाँ, उतना ही अमाउंट इन्वेस्ट कीजिएगा जितना एज ए इन्वेस्टमेंट आप मिड टर्म से लेके लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कर पाए। ये शॉर्ट टर्म में सिर्फ Dividend अनाउंसमेंट के लिए, रिटर्न्स कमाने के लिए इसके अंदर में इन्वेस्ट मत कीजिएगा, हो सकता है थोड़ा रिस्की हो जाए। अगर आप मिड टर्म से लेके लॉन्ग टर्म के लिए कंपनी के शेयर को होल्ड कर सकते हैं तब तो आप अभी इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, एक अच्छा खासा रिटर्न आपको दे देगा मिड टर्म से लेके लॉन्ग टर्म में। बट फिर भी अगर आप थोड़ा पेशेंटली वेट करें और Dividend अनाउंसमेंट के बाद में कंपनी के शेयर के अंदर में इन्वेस्ट करें तो आपको एक करेक्शन प्राइस के अंदर में थोड़े से डिस्काउंटेड प्राइस के ऊपर में भी कंपनी का शेयर देखने को मिल सकता है। तो all over at the end आपका चॉइस होगा आपको कब और कितने लंबे टाइम के लिए कंपनी के शेयर को बाय करना है। बट जरूर से Hindustan Zinc के शेयर को आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर लीजिएगा एंड कंपनी के शेयर के ऊपर में नजर बना के रखिएगा। बाकी इनमें से आपको जिस भी कंपनी के शेयर को परचेस करना हुआ ताकि यहाँ पे आपको उसके अनाउंसमेंट का बेनिफिट मिल पाए, तो उस पर्टिकुलर शेयर को आपको उसकी एक्स डेट से पहले पहले परचेस कर लेना होगा। बाकी इस वीडियो के अंदर में इतना ही। यही 7 स्टॉक्स थे जिन्होंने यहाँ पे stock bonus, stock split and dividend announce किया था। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो डेफिनेटली वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, प्लीज इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, because Finomedia के अंदर आपको ऐसे ही स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.